Hello everyone, welcome to my YouTube channel Pharma Medical Care. I am Doctor Zainab and I am Doctor of Medicine and Pharmacy. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि acne scars को परमानेंटली micro needling से कैसे ट्रीट किया जाता है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि how to treat acne scars with micro needling, तो आज की ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा। So without any further delay let's start the video. First of all नीचे दिए गए red subscribe button को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए notification bell icon को भी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम न्यू आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसा कि आप जानते हैं, जब फेस पर रहती है एक्नी फॉर लॉन्ग टाइम तो एक्नी के ख़त्म हो जाने के बाद फेस पर निशानात के साथ साथ पड़ जाते हैं खड्डे, जिनको हम acne scars कहते हैं। इन acne scars की वजह होती है एक्नी और साथ ही साथ ज़्यादा देर एक्नी फेस पर रहने की वजह से इलास्टिन, कोलेजन और दीगर फेशियल प्रोटीन्स डैमेज हो जाती हैं, जिसकी वजह से फेस टिश्यूज डैमेज होते हैं और खड्डे स्किन पर नजर आने लगते हैं। ऐसे में I recommend आप micro needling करवाएं, जिसके मुसलसल मंथली फाइव टू सिक्स सेशंस लेने के बाद आपको मिलेगी एक्ने स्कार फ्री स्किन। चलिए जानते हैं micro needling के बारे में। micro needling एक one of the best way है acne scars को ट्रीट करने के लिए। ये कॉस्मेटिक procedure है जिसमें स्टेरिलाइज्ड यानी जर्म फ्री micro नीडल्स और डिफरेंट micro needling डिवाइसेस को यूज करके फेस स्कार एरिया को प्रिक किया जाता है, जिसके नतीजे में छोटे छोटे जख्म स्किन पर हो जाते हैं और उनकी हीलिंग के दौरान फेस की इलास्टिन एंड collagen की प्रोडक्शन नॉर्मल से ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से acne scars बेहतर होने लगते हैं। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स के लिए मुसलसल छः महीने तक रेगुलर इस procedure को करवाएं और 50% रिजल्ट आपको इसके कुछ मंथ्स के बाद ही नजर आ जाएंगे। ये procedure करवाने से ना ही सिर्फ acne scars बेहतर होंगे बल्कि आप यंग नजर आएंगे, क्योंकि इसके मंथली एंड रेगुलर यूज से मिलेगा आपको फाइन लाइंस, रिंकल्स से भी छुटकारा। और अगर आप परमानेंट acne scar से छुटकारा चाहते हैं तो micro needling को पीआरपी यानी platelet rich plasma therapy and laser treatment के साथ कंबाइन करें। micro needling ना सिर्फ acne scars बल्कि हेयर लॉस, डार्क स्पॉट्स और पैचेस ऑन your skin, जिसको हाइपर पिगमेंटेशन भी कहते हैं, Large pores, reduced skin elasticity, scars, stretch marks, sun damage, fine lines and wrinkles को भी ट्रीट करती है। micro needling थेरेपी को करवाने के लिए different micro needling devices and pens का भी यूज़ किया जाता है, लाइक पेन अल्टीमा एम एट जो एक top listed micro needling pen है जिसे घर पर ही आसानी से यूज़ किया जा सकता है। और अपने आने वाली वीडियोस में मैं आपको कंप्लीट लिस्ट शेयर करूंगी कि किन डिवाइसेस और पेन को यूज़ किया जा सकता है for microneedling at home. Sometimes कुछ micro needling डिवाइसेस को लॉन्ग टर्म और बार बार यूज़ करने की वजह से एक्सेसिव स्किन डैमेज हो सकता है और एक्नी भी मज़ीद बढ़ सकती है। तो मेक श्योर microneedling थेरेपी भी अपनी डर्मेटोलॉजिस्ट के मशवरे से करवाएं और अपनी स्किन कंडीशन के मुताबिक करवाएं। micro needling की वजह से आपकी स्किन कुछ कॉमन रिस्क का शिकार भी हो सकती है। अगर आपको इसके करवाने के बाद excessive dryness, tightness, redness, itching, peeling, burning, bruising, bleeding हो तो फौरन अपने डॉक्टर से रुजू करें। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.